नमस्कार, इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। बात करते हैं विश्व कप 2023 की, जहां भारत इतना अच्छा और शानदार परफॉर्मेंस करने के बाद भी विश्व कप नहीं उठा सका। ऐसे में अब सियासी कंट्रोवर्सी और बातें शुरू हो गई हैं। एक तरफ समाजवादी पार्टी सुप्रीमो अखिलेश यादव ने कहा कि अगर मैच लखनऊ के इकाना स्टेडियम में होता तो लॉर्ड विष्णु की कृपा और ब्लेसिंग से भारत जीत जाता। वहीं ममता बनर्जी कहती हैं कि अगर विश्व कप कोलकाता या मुंबई में होता तो भारत जीत जाता। और इन सभी बयानबाजी के बीच में कांग्रेस लीडर की बात की जाए अगर, तो rahul gandhi का ये कहना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यानी कि पीएम पनौती मोदी हैं। ऐसे में इस स्टेटमेंट के बाद जो वो राजस्थान के जनसभा में दे रहे थे, जब संबोधित कर रहे थे जनता को, तो उन्होंने यही कहा कि अच्छा खासा लड़के खेल रहे थे लेकिन पनौती की वजह से हार गए और ये सबको पता है, जनता जानती है, भले टीवी वाले माने या नहीं। अब ऐसे में भारतीय जनता पार्टी ने निर्वाचन आयोग को शिकायत की और थर्सडे की बात अगर की जाए तो थर्सडे को rahul gandhi को नोटिस गया है, जिससे अब उनसे पूरा जवाब तलब, ये पूरा, अ, जो आंसर है वो सैटरडे को मांगे गए हैं, यानी कि शनिवार को मांगे गए हैं। अब देखने वाली बात ये होगी कि प्रधानमंत्री को लेकर के क्या ऐसी टिप्पणी जो अशोभनीय है उसकी करने की वाकई जरूरत थी, वो भी भारी जनसभा में जब राहुल, rahul gandhi जनसभा को संबोधित कर रहे थे। ऐसे में अशोभनीय होने के साथ-साथ जिस तरीके से उन्होंने पनौती और जेब कतरा संबोधित किया कि जिस तरीके से मोदी और अडानी जेब कतरे हैं, एक आता है ध्यान भटकाता है और दूसरा पीछे से जेब काट जाता है। तो सवाल यहाँ पर ये उठता है कि ऐसी राइवलरीज में, पॉलिटिकल राइवलरीज में क्या वाकई ये जरूरी है कि ऐसे अपशब्द प्रधानमंत्री के लिए यूज किए जाएं जो वाकई अशोभनीय हों। ऐसे में निर्वाचन आयोग ने फिलहाल जवाब शनिवार तक rahul gandhi से मांगा है। अब देखने वाली बात यह होगी कि rahul gandhi अपनी सफाई किस तरीके से देते हैं। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट दीपक के साथ मैं निकिता सरीन, इंडिया न्यूज़ के लिए।